ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो अपने मैथ एग्जाम में 100% स्कोर करना चाहते हैं। 100% स्कोर करने का मतलब है हमारा सभी सम्स सही होना चाहिए। तो चलिए आपको आज हम एक ऐसा cross checking method सिखाते हैं जिसको अप्लाई करके एग्जाम हॉल में बैठ के बस कुछ सेकंड्स में आप ये चेक कर सकते हैं कि आपका सम्स सही है या गलत है। तो सबसे पहले इसके लिए हमें सीखना पड़ेगा बीजांक और डिजिटल रूट निकालना। बीजांक और डिजिटल रूट निकालने के लिए हम एक नंबर ले लेते हैं लाइक 78। किसी भी डिजिट्स के नंबर को सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करने का मतलब है बीजांक और डिजिटल रूट निकालना। तो 78 को हम सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करते हैं, 7 प्लस 8 करके हमें मिलता है 15। इसको भी हम सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करेंगे और हमें मिलेगा 6। तो 78 का डिजिटल रूट आता है 6। एक और नंबर लेते हैं लाइक 145, इसको भी हम सिंगल डिजिट्स ऐड करते हैं और हमें मिलता है 10। इसको हम ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 1। इसका मतलब 145 का डिजिटल रूट आता है 1। एक और नंबर लेते हैं लाइक 123654, इसका डिजिटल रूट आएगा 1 plus 2 plus 3 plus 6 plus 5 plus 4 and we get 21। इसका हम ऐड कर देंगे और हमें मिलेगा 3। तो 123654 इसका डिजिटल रूट आता है 3। तो चलिए देखते हैं इसको सम्स में कैसे अप्लाई करते हैं। Suppose we have some addition sums like 256, 123 plus 314 और उसका आंसर हमें मिला है 693। चलिए चेक करते हैं हमारा आंसर सही है या गलत है। हमें सबसे पहले क्या करना है, सभी डिजिट्स का डिजिटल रूट हमें इंडिविजुअली निकालना है। लाइक 256 का डिजिटल रूट आता है, इसको ऐड करेंगे सिंगल डिजिट्स नंबर और हमें मिलेगा 13 और इसको भी ऐड करेंगे तो हमें मिलता है 4। 256 का डिजिटल रूट आता है 4। 123 का डिजिटल रूट आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3 6 एंड 314 का डिजिटल रूट आएगा 3 प्लस 1 प्लस 4 8। सो अभी हम एडिशन कर रहे हैं इसलिए हमें सभी डिजिटल रूट्स को ऐड कर देना है, like 4 plus 6 plus 8 and we get 18। इसका भी हम सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करेंगे तो हमें मिलता है 9। तो हमारा क्वेश्चन का डिजिटल रूट आता है 9।
अभी हमें आंसर्स का भी डिजिटल रूट निकालना है। लाइक 693 का डिजिटल रूट आएगा 6 plus nine plus three and we get 18। इसको भी कन्वर्ट करेंगे और हमें मिलता है 9। सो, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन का डिजिटल रूट और आंसर का डिजिटल रूट सेम आता है। इसका मतलब है हमारा ये वाला आंसर करेक्ट है। इस सम पे ट्राई करते हैं। 5689 का डिजिटल रूट आता है 1, 1230 का डिजिटल रूट आता है 6 एंड 1472 का डिजिटल रूट आता है 5। सभी अंकों हम ऐड कर देंगे तो हमें मिलेगा 12। इसको हम सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करते हैं तो हमें मिलता है 3। तो क्वेश्चन का हमारा डिजिटल रूट आया है 3। अभी आंसर का डिजिटल रूट चेक करेंगे, like 8 plus 3 plus 9 plus 0 is equal to 20। इसको भी हम ऐड करते हैं और हमें डिजिटल रूट मिलता है 2। यहाँ पे आंसर का डिजिटल रूट आया है 2 और क्वेश्चन का 3। तो यहाँ पे हम देख, देख सकते हैं कि हमारा ये वाला आंसर जो निकला है वो गलत है। अभी देखते हैं सब्ट्रैक्शन पे कैसे इसको अप्लाई करते हैं। 4563 का डिजिटल रूट आता है 9 एंड 1203 का डिजिटल रूट आता है 6। हम अभी सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं इसलिए हमें डिजिटल रूट्स को सब्ट्रैक्ट करना है। Like 9 minus 6 we get 3। तो हमारा क्वेश्चन का डिजिटल रूट आया है 3। अभी हमें आंसर का डिजिटल रूट चेक करना है। Like 3 plus 3 plus 6 plus 1 and we get 13। इसको भी हम कन्वर्ट करते हैं, हमें मिलता है 4। तो देखिए क्वेश्चन का डिजिटल रूट आया था 3 और आंसर्स का डिजिटल रूट आया है 4। इसका मतलब है हमारा ये वाला आंसर गलत है। इस हम पे ट्राई करते हैं। 64321 का डिजिटल रूट आता है 7 एंड 31052 का डिजिटल रूट आता है 2। सब्ट्रैक्ट करेंगे 7 minus 2 and we get 5। Question का डिजिटल रूट आया 5। अभी आंसर्स का चेक करेंगे। 3 plus 3 plus 2 plus 6 plus 9 we get 23। इसको भी सिंगल डिजिट में लेके कन्वर्ट करेंगे और हमें मिलता है 5। तो देखिए क्वेश्चन का डिजिटल रूट और आंसर का डिजिटल रूट आया है 5। Both are 5, both are same. So ये वाला आंसर हमारा जो है ये सही है। अभी आप इसको अप्लाई करिए आप अपने सम्स में और चेक करिए आपका सम सही होता है या गलत। नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे मल्टीप्लिकेशंस और डिविजन्स में इसको कैसे अप्लाई करते हैं। तब तक बाय।